नहीं, ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि आप हर बार बहुत मेहनत करो।
हैं?
कुछ चीज़ों को बनाना होता तो आसान है, पर हम अननेसेसरीली उसको कॉम्प्लिकेट कर देते हैं और टफ बना देते हैं। जैसे बादलों को ले लो, ये कैसे भी शेप के हो सकते हैं, कोई भी साइज के हो सकते हैं, पर ब्रश से पेंट ना करके अगर हम इन्हें क्यूटिप से पेंट करें तो इन्हें बनाना काफी आसान है। इनकी हेल्प से कलर्स को ब्लेंड करना और फ्लफी इफेक्ट देना बहुत ईजी है। और हाँ, सिर्फ यही नहीं, इन्हें यूज करके आप फूल बना सकते हो या कोई भी पैटर्न डिजाइन बना सकते हो। अरे वाह, बातों ही बातों में हमारी पेंटिंग तो रेडी भी हो गई है।